बहुत सारे महत्वपुन विश्यों को हम उठा रहे हैं ऐसा ही एक बहुत महत्वपुन विश्य हमारे लिए और सारी दुनिया के लिए है ग्लोवल वार्मिंग, वैश्विक गर्मी, सारी दुनिया में बढ़ने वाली गर्मी आप आजकल अगर समाचार पत्र पढ़ते हों, टेलिवीजन पे खबरें देखते हों तो अक्सर आपने ये शब्द सुना होगा कि सारी दुनिया में अभी गर्मी बढ़ रही है धीरे धीरे दुनिया और ज़्यादा गर्म हो रही है आज से लगबग सौ वर्ष पहले दुनिया का जो ओसतन तापमान होता था उसमें लगबग दो डिगरी सेंटिग्रेट की व्रद्दी हो गई है हमारे भारत के और दुनिया के बहुत सारे वैग्यानिक जो इस विशे पर काम कर रहे हैं उनका ऐसा मानना है कि अगर इसी रफ्तार से दुनिया चलती रही तो अगले 20 से 25 वर्षों में और अधिक से अधिक सन 2050 तक आते आते सारी दुनिया की गर्मी और ज़्यादा लगबग 4 डिगरी सेंटिग्रेट तक बढ़ जाएगी और अगर ये गर्मी बढ़ गई सारी दुनिया में तो वैग्यानिकों का ये कहना है कि उत्तरी धुरूपर जो बर्फ जमा है वो बर्फ बहुत तेजी से पिगलना शुरू हो जाएगी हमारे भारत देश में जो हिमाले में ग्लेशियर है ये ग्लेशियर पिगलना शुरू हो जाएगे अगर उत्तरी धुरूप की बर्फ पिगलती है और हिमाले के ग्लेशियर पिगलते है तो नदियों में पानी बहुत जादा आएगा और नदियों में पानी का अगर सतह बढ़ती है तल बढ़ता है तो ये बढ़ा हुआ नदियों का पानी अंत में जाके समुद्र में मिलेगा तो समुद्र में पानी बढ़ जाएगा और कहा ये जा रहा है कि समुद्र के पानी में थोड़ी सी बढ़ोत्तरी अगर हो गई मामुली सी बढ़ोत्तरी अगर हो गई समुद्र के पानी में आप कलपना करिये लगबग 6-7 इंच की व्रद्धी अगर हो जाए वैज्यानिक तो अनुमान कर रहे हैं कि 12 से 14 इंच की व्रद्धी हो सकती है लेकिन अगर 6 से 7 इंच के समुद्र के पानी के सतह में व्रद्धी हो गई तो आपको बहुत दुख होगा ये जानकर कि दुनिया के बहुत सारे देश उसमें डूब जाएंगे और दुनिया के देश जो डूबेंगे उनमें भारत का भी बहुत बड़ा इलाका है जो समुद्र में डूब सकता है हमारे भारत में आपको मालूम है कि समुद्र के किनारे लगबग 2 लाख गाओं है संपूर्ण भारत देश में करनाटक में एक बहुत बड़ा इलाका है जो समुद्र के किनारे है आंधर प्रदेश का एक बहुत बड़ा छेतर है जो समुद्र के किनारे है तमिलनाडू का एक बहुत बड़ा छेतर है समुद्र के किनारे है केरल का बहुत बड़ा छेतर है समुद्र के किनारे है बंगाल का कोई न कोई इलाका समुद्र से लगता है और अगर समुद्र के तल में पांच-छे इंच से लेकर बारे से चौदे इंच की व्रद्धी हो गई तो भारत के लाखों-लाखों गाउं का अस्तित तो खतम हो सकता है हमारे देश का जो गोवा है जो सबसे खुबसूरत राज्यों में गिंती किया जाता है ये गोवा पूरा समुद्र में डूब सकता है मुंबई का इलाका पूरा समुद्र में डूब सकता है केरल का आधे से जादा इलाका समुद्र में डूब सकता है आंदर प्रदेश का इलाका समुद्र में डूप सकता है आदे से जादा उडिसा, बंगाल, करनाटक, कई राज्यों का काफी इलाका समुद्र में डूप सकता है अगर संख्या में गिंती करें तो भारत के दो लाख गाउं के लिए खत्रे की घंटी है भारत के दो लाख गाओं के अस्तित्त के लिए बहुत बड़ा प्रश्न खड़ा होता है और ये भारत ही नहीं दुनिया के कई देशों के लिए खत्रे की घंटी है आपको सुनकर ताज्यूब होगा हैरानी होगी कि दुनिया में कुछ देश तो ऐसे हैं जो पहले से ही समुद्र के सतह से नीचे बसे हुए है और वहाँ तो ये खत्रा सबसे ज़्यादा है एक छोटा सा देश है यूरोप में उसका नाम है नीदरलेंड हॉलेंड ये देश तो समुद्र के नीचे बसा हुआ देश है ज़्यादातर इस्थानों पर आप जब जाते हैं न तो वहाँ लिखा रहता है कि ये समुद्र के तल से इतना फिट ऊपर है ये समुद्र के तल से इतना मीटर ऊपर है Holland में जब जाते हैं तो वहां लिखा रहता है कि यह समुद्र के तल से इतना फिट नीचे है यह समुद्र के तल से इतना मीटर नीचे है तो Holland जैसे देश जो पहले से ही समुद्र तल के नीचे हैं उनके अस्थित्ऩ को तो और भी बड़ा खत्रा है अगर ये दुनिया में गर्मी बढ़ती जाए और इस बढ़ती हुई गर्मी से बरफ पगलना शुरू हो जाए उत्री धुरूबों की बरफ पगल जाए भारत के हिमाले छेतर की बरफ पगल जाए तो लाखों गाउं के लिए हजारों शहरों के लिए खत्रा है और ये गाउं और श का जो मौसम का चक्र है न वो बदल जाता है सबसे बड़ा बदलाव क्या आता है कि मौसम के चक्र में जितनी गर्मी होनी चाहिए उसी के अनुसार बारिश होती है जितनी बारिश होनी चाहिए उसी के अनुसार सर्दी होती है और जितनी सर्दी होनी चाहिए उसके अनुसार फिर गर्मी होती है और फिर जितनी गर्मी होनी चाहिए उसके अनुसार बारिश होती है माने गर्मी, सर्दी, बारिश ये सब एक दूसरे के साथ आंतरिक रूप से बहुत गहराई से जुड़े हुए है थोड़ी गर्मी बढ़े तो बारिश कम जादा होती है थोड़ी गर्मी बढ़े तो सर्दी भी कम जादा होती है अब बारिश कम जादा हो जाए तो हमारे देश के क्रशी उत्पादन पर बहुत बुरा असर पड़ता है इसी तरह से सर्दी कम जादा हो जाए तो क्रशी चारण से आपको यह समझाता हूँ सर्दियों का सत्र शुरू हो गया है यह सर्दियों का सत्र थोड़े दिन चलेगा लगबग तीन से चार महीने अगर इसमें सर्दी आधा डिग्री सेंटिक्रेट भी कम हो जाए जितनी जरूरत है अगर उतनी सर्दी ना हो तो आपको सुनक रहरानी होगी कि गेहूं की फसल नहीं आएगी गेहूं जो पकता है हमारे देश में दाने के रूप में वो पकेगा नहीं फसल पूरी नहीं आएगी गेहूं का उत्पादन बहुत कम हो जाएगा इसी तरह से उल्टा है अगर गर्मी जादा बढ़ जाए तो गर्मियों के स सत्र में आने वाली फसल के उत्पादन पर बहुत बुरा असर पड़ता है। तो सारी दुनिया तहस नहस हो सकती है। लाखों लाखों एकड गेहूं की फसल बरबाद हो जाए। लाखों लाखों एकड बाजरे की फसल खराब हो जाए। लाखों लाखों एकड मक्की की फसल खराब हो जाए। लाखों लाखों एकड़ धान की फसल खराब हो जाए ये पूरी संभावना है अगर मौसम का चक्र थोड़ा भी इधर से उधर हो जाए या थोड़ा भी मौसम के चक्र में परिवर्तन हो जाए इसलिए सारे दुनिया के वैग्यानिक बहुत जादा इस बात पर चिंतित हैं कि पिछले सो वर्षों में वाता वरण में दो डिगरी सेंटीग्रेट की गर्मी तो हो चुकी है और अगले पचास वर्ष तक माने दो हजार पचास तक आते आते और दो ढ़ाई डिगरी मिलकर आजकल एक वार्ता कर रहे हैं एक संबाद कर रहे हैं और उस वार्ता और संबाद का मुख्य विशह है कि सारी दुनिया की गर्मी को कैसे कम किया जाए और इस गर्मी को कैसे रोका जाए अंतराश्वी इस्तर पर एक संधी हुई है उस संधी का नाम है क्योटो पहले दुनिया के 156 देशों के राश्रुपती प्रधान मंत्री सब लोग इकठे हुए भारत के भी प्रधान मंत्री गए अमेरिका के राश्रुपती वहां आए चीन के राश्रुपती वहां आए और दुनिया के सभी 156 देशों के राश्रुपती प्रधान मंत्री वहां एक जो जो कारण से गर्मी बढ़ रही है उन कारणों को ठीक करने के लिए सारे देश मिलकर प्रयास करें तो लगबग 4-5 वर्षों से पूरी दुनिया में वेग्यानिकों के छोटे बड़े दल बने हैं और वो इस बात का अध्यन कर रहे हैं कि ये जो गर्मी बढ़ रही है इसके सबसे बड़े कारणों में से मुख्य कारण कौन-कौन से हैं तो वेग्यानिकों ने जो अभ्यास किया अब तक जो अध्यन किया है उसके लिए जो सबसे बड़ा दल बना भारत के वेग्यानिकों का और दुनिया के वेग्यानिकों का उसके अध्यक्ष एक बहुत बड़े वेग्यानिक बने उनका नाम है डॉक्टर आर के पचौरी उनके नेत्रत्तु में वैग्यानिकों का एक बड़ा दल बना, उस दल ने लगबग चार वर्षों से थोड़े जादा समय अध्यन किया, अध्यन करके उन्होंने जो सारी दुनिया को बताया कि गर्मी बढ़ रही है, उसके सबसे बड़े कारणों में से एक कारण है लोगों का कि दुनिया में दो तरह के लोग रहते हैं इस समय, एक तो ऐसे लोग हैं जो जीवन में बच्पन से लेकर और उम्र के आखरी दिन तक मासा हरी है, तो भारत के और दुनिया के वैग्यानिकों ने जो अध्यन किया तो पाया कि जो लोगों की जीवन शैली में मास खाना बहुत ज़्यादा मास का उपवोग करते हैं उनके कारण दुनिया में सबसे ज़्यादा गर्मी बढ़ रही है अगर उस गर्मी के बढ़ने को कोई अंक से निरूपित किया जाए और मैं आपको समझाने के लिए गूगल के स्टोर पर जाकर राजीव दिक्षिट जी ओल इन ज़रू डाउनलोड करें दूनिया में 20 कारण हो सकते हैं 50 कारण हो सकते हैं गर्मी बढ़ने के उनमें सबसे बड़ा कारण है मास का उत्पादन और उसका उपभोग तो मास का उत्पादन करने वाले जो देश और मास का उपभोग करने वाले जो देश हैं वो सबसे ज़्य जादा गर्मी बढ़ा रहे हैं अब इस गर्मी बढ़ाने को प्रतिशत में अगर मैं बताने की कोशिश करूँ तो मान लीजे सौ प्रतिशत कुल अंक होते हैं तो इसमें पच्चीस प्रतिशत गर्मी बढ़ रही है वो मासाहारी लोगों के जीवन शैली के कारण बढ़ रही अठारे प्रतिशत जो गर्मी बढ़ रही है वो दुनिया में फाल्तू गाडियां चलाने से और बिना जरूरी यात्राइं करने से बढ़ रही है 25 प्रतिशत गर्मी बढ़ रही है मासाहारी भोजन से 18 प्रतिशत गर्मी बढ़ रही है फाल्तू के यातायात से और बची हुई जो गर्मी बढ़ रही है वो बची हुई गर्मी बढ़ रही है प्रदूशन से और ओद्योगिक उत्पादन के द्वारा और सेवाओं के द्वा तो कुल मिलाकर गर्मी बढ़ने के इतने सारे कारण है ओद्योगिक कारणों में लगबग अठारे बीस कारण है उनके जादा विस्तार में नहीं जाना चाहता समय चला जाएगा तो ओद्योगिक उत्पादन को सारी दुनिया में कहा गया कि एक उत्पादन ऐसा जो बहुत जरूरी है लोगों के जीवन को चलाने के लिए जो आवश्यक उत्पादन है और एक उत्पादन ऐसा जो बिलकुल जरूरी नहीं है लोगों के जीवन को बिना उस उत्पादन के भी चलाया जा सकता है जैसे मैं एक उधारण दूँ कि हम खाना खाते हैं तो खाना खाने के लिए चावल का उत्पादन करना पड़ता है, गेउं का उत्पादन करना पड़ता है, चने दाल सबजियों का उत्पादन करना पड़ता है, फलों का उत्पादन करना पड़ता है, हमें सूखे मेवों का तो इस उत्पादन को माना जाता है, यह जरूरी उत्पादन है इसी तरीके से आपको इसनान करना है, तो आपको साबुन चाहिए, कपड़े धोने हैं, तो आपको वाशिंग पाउडर, डिटरजेन पाउडर चाहिए आपको अपने जीवन में देनिक कामों को पूर्ती करने के लिए जो काम में आने वाली चीजों का उत्पादन है वो भी जरूरी माना जाता है तो दुनिया में दो तरह का उत्पादन एक जरूरी गैर जरूरी उत्पादन क्या माना जाता है दुनिया में उधारण के लिए आप अपने घर में रेफ्रीज रेटर का इस्तेमाल करते हैं, तो ये रेफ्रीज रेटर का सारी दुनिया में उत्पादन गैर जरूरी माना जाता है, माने अगर रेफ्रीज रेटर ना भी बने, तो भी हमारा जीवन चलाया जा सकता है, इसी तरह से एर कि एर कंडिशनर में हम रहते हैं तो एर कंडिशनर का उतपादन गेर जरूरी माने जाता है तो गेर जरूरी उतपादन में मैंने दो धारन दिये रैफरिजरेटर है एर कंडिशनर है और जरूरी उतपादन में मैंने का चना चावल दाल मटर आदी आदी चीज़ें तो जो ज तो 32 प्रतिशत गर्मी बढ़ रही है दुनिया में ऐसी वस्तूओं के उत्पादन से जो हमारे और दुनिया के ज़्यादा काम की नहीं है विलासिता की वस्तूओं जिनको हम कह सकते हैं तो विलासिता की वस्तूओं का उत्पादन करके 32 प्रतिशत गर्मी बढ़ रही है जरूरी वस्तों का उत्पादन करके 18 प्रतिशत गर्मी बढ़ रही है 25 प्रतिशत अकेली गर्मी बढ़ रही है मास का उत्पादन करके और बची हुई जो गर्मी का हिस्सा है वो हमारे फुटकर क्रिया कलापों से बढ़ती रहती है जिसमें मैंने एक क्रिया कलाब बताया था ट्रांस्पोर्टेशन यातायाद उसमें से एक यातायाद जो बहुत जरूरी है और एक यातायाद जो बिल्कुल काम का नहीं है जो गैर जरूरी है तो ऐसे करके दुनिया में सारा बतवारा हुआ है सारे वैग्यानिकों का ये मानना है कि सबसे ज़्यादा अगर गर्मी कम हम कर सकते हैं तो एक ही छेत्र में इस समय कम कर सकते हैं और वो छेत्र है मास के उत्पादन में कमी लाकर और मास के उपभोग को कम करके सारी दुनिया म लोग मास खाना बंद कर दें, सारे दुनिया के लोग जानवरों की हत्या करना बंद कर दें, तो सबसे तेजी से गर्मी कम हो सकती है और वो कुल गर्मी का लगबग 25 प्रतिशत है। और फिर आश्यरी की बात आपको और बताऊं कि अगर मास उत्पादन खतम हो जाए सारी दुनिया में और मास का खतम हो जाए तो गैर जरूरी जो यातायात की गर्मी है वो भी कम हो जाएगी। क्योंकि आपको सुनकर हिरानी होगी कि जो जरूरी यातायात के लिए डीजल पेटरोल खर्च होता है उससे धाई गुना ज़्यादा गैर जरूरी यातायात के लिए डीजल और पेटरोल का खर्चा होता है पूरी दुनिया में। आप कोई काम से बहुत जरूरत से अपनी गाड़ी चला कर जा रहे हैं उसमें अगर एक लीटर डीजल खर्च हो रहा है तो बेकार के फालतू के लिए आप जो जा रहे हैं कहीं या किसी चीज़ को ला रहे हैं उसमें धाई लीटर खर्च होता है तो ये मास का जो उत्पादन होता है दुनिया में वो कुछ-कुछ देशों में होता है और सारी दुनिया में ये मास बिक्री के लिए भेजा जाता है तो मास का उत्पादन करने के लिए पहले जानवरों को ट्रक में भर-बर के किसी मास के उत्पादन केंदर तक लाया जाता है और जानवरों को भर-बर के देशों में बेचने के लिए भेजा जाता है फिर उसमें फालतू डीजल पेटरोल का खर्च होता है एक तो जो यात्रा हो रही है जानवरों का मास भर के ले जाया जा रहा है दूसरा उस मास को कम तापमान पर रखना पड़ता है ताकि वो जल्दी खराब न होने पाए क्य में आएगा या अमेरिका में मास उत्पादन हुआ और भारत में आ रहा है या भारत में मास उत्पादन हुआ और अमेरिका जा रहा है तो यह हजारों मील की जो दूरी मास के लिए तै की जाती है मास को एक इस्थान से दूसरे इस्थान तक ले जाने के लिए इसमें मास का लाना ले जाना तो एक बात है लेकिन मास को कम तापमान पे रखने के लिए उसको हर समय एर कंडिशन डिस्तिती में रखना पड़ता है उसमें जो उर्जा खर्च होती है वो आने जाने से भी कई गुना जादा होती है तो वैग्यानिकों का ये कहना है भारत के ही वैग्यानिक नहीं सारे दुनिया के वैग्यानिक अब इस बात पर सहमत हो रहे है कि अगर सारी दुनिया के लोग अपनी जीवन शैली को बदल दें मास का उपभोक बंद कर दें तो सारी दुनिया की गर्मी 25 प्रतिशत कम हो जाएगी और फाल्तू जो ट्रांस्पोर्टेशन का खर्चा पूरी दुनिया में हो रहा है और उसके कारण जो 32 प्रतिशत गर्मी फाल्तू में बढ़ रही है वो भी कम हो जाएगी तो 25 प्रतिशत एक और 32 प्रतिशत एक दोनों को मिला दो तो लगबग आप कलपना करो 60 प्रतिशत गर्मी तो सीधे कम होती है अगर सारी दुनिया के लोग मास खाना बंद कर दें और मास अहरी भोजन का उपोग करना बंद कर दें फिर आपके मन में एक तरक आएगा और सारी दुनिया के मास खाने वाले ये तरक देते हैं कि अच्छा ठीक है आपकी बात हमने मान ली भारत स्वाविमान की बात हमने मान ली परम पूजनिय स्वामी जी हर समय कहते हैं मास मत खाओ उनकी बात हमने मान ली और सारी दुनिया ने थोड़ी देर के लिए कलपना करो ये बात मान ली कि मास नहीं खाएंगे तो क्या सब के लिए गेहूं है खाने को, क्या सब के लिए चावल है खाने को, क्या इतना करशी उत्पादन है जो सब का पेट भर सकता है, गेहूं चावल चना, दाल, मटर, सबजियां और फल इतने पैदा होते हैं, क्या दूद इतना पैदा होता है, क्या दुनिया में जो समझने के लिए मैंने थोड़ा अध्यन और अभ्यास किया उसमें से जो आकड़े निकले हैं और जो जानके निया निकली हैं वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं और तब आपको ये बात इसपष्ट हो जाएगी कि अगर सारी दुनिया मास खाना बंद कर दे तो इस दुन मैं आपको ये आकड़े से बताने की कोशिश करता हूँ इस समय पूरी दुनिया में 650 करोड लोग रहते हैं भारत में 115 करोड लोग हैं चीन में 140 करोड लोग हैं ये दो देश दुनिया में हैं जो सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाले हैं इसके अलावा तीसरा बड़ा हैं फ्रांस है जर्मनी हैं ब्रिटेन हैं हॉलेंड है इस्पेन हैं पुर्तगाल है ये 15 देश मिलाकर इनकी संख्या 30 करोड है फिर अफ्रीका है फिर लेटिन अमेरिका सारी दुनिया में लगबग 650 करोड लोग हैं अभी जितना भोजन मने गेहूं चावल चना दाल मटर पैदा होता है 650 करोड लोगों के लिए तो परियाप्त है ही अगर मास खाना दुनिया में बंद हो जाए और मास उद्योग पर ताला लग जाए तो जितना भोजन आज पैदा हो रहा है ये 1300 करोड लोगों के लिए परियाप्त हो जाएगा मैं ये जो कहना चाहता हूँ वो ये बात कहना चाहिए। अभी तो 6.600 करोड लोग हैं और 6.600 करोड लोग दुनिया में पैदा हो जाें एक तरफ आप मान लीजिए कि सारे दुनिया की जनसंख्या दोगुनी हो जाए तेरे सो करोड लोग पूरी दुनिया में हो जाए और दूसरी तरफ मास उद्योग पर ताला लगा दिया जाए तो जितना भोजन आज पैदा हो रहा है जितना अनाज आज पैदा हो रहा है पूरी दुनिया में वो तेरे सो करोड लोगों का पेट भरने के लिए परियाप्त है आप बोलेंगे वो कैसे? ये बात समझ में नहीं आई इस बात को मैं समझाना चाहता हूँ ऐसे कि दुनिया में जो मास का उत्पादन होता है न उसकी प्रक्रिया क्या है वो हमें जान ले दुनिया में मास उत्पादन होता है जानवरों का कतल करके और जानवरों में सबसे ज़्यादा कतल होने वाला जो प्राणी है उसका नाम है गाय और गाय के वंश का बैल और गाय के वंश के बच्छडे और बच्छडी सबसे ज़्यादा ये कतल होते हैं पूरी दुनिया में उसके बाद दूसरे नमबर पर जो सबसे ज़्यादा कतल होने वाला प्राणी है पूरी दुनिया में वो है सुर और उसके बाद तीसरे नमबर पर जो सबसे ज़्यादा कतल होने वाला प्राणी है पूरी दुनिया में वो है भैस और चौते नमबर पर जो सबसे आदा कतल होने वाला प्राणी है वो हैं बकरी और बकरे और भेड़ और पांचवे नमबर पर जो सबसे आदा कतल होने वाला जानवर है वो हैं मुर्गे और मुर्गियां और उसके बाद छोटे पक्षी उनकी तो संख्या और उनकी कोई गिंती नहीं है इन जानवरों को कतल करने से पहले इनके शरीर में मास जादा हो तो कतल करने वाले उद्योगों को फाइदा जादा होता है तो जानवरों के शरीर में मास बढ़ाने के लिए वो जानवरों को अनाज खिलाते, गेउं खिलाते हैं, गेउं के अलावा चावल और चना आदी खिलाते हैं, और मकई खिलाते हैं, बाजरी खिलाते हैं, तो इन जानवरों को भोजन खिलाया जाता है, ये जानवर सभी प्रक इसी तरह से बकड़ और बकड़ पूरी तरह से शाकहारी जीव हैं और ये मुर्गा-मुर्गी भी जाधा तर ऐसी चीज़ ए क्गाते हैं तो यह जो जानवर हैं、 यह तो घास खाने वाले और चारा चरने वाले जीव हैं लेकिन मास उत्पादन करने वाली कमपनिया इनको जबर जस्ती गेहूं, चावल, चना, दाल, मटर और बाजरी और मक्की ऐसी चीज़ें खिलाते हैं इनको खिलाने से क्या फाइदा होता है? ये अगर गेहूं खिलाया जाए जानवरों को, सोयाबीन खिलाया जाए जानवरों को, और बाजरी मक्की आदी खिलाई जाए जानवरों को, तो वो बहुत जल्दी मोटे होने लगते हैं, बहुत जल्दी उनके शरीर में चर्वी बढ बढ़ने लगती है, बहुत जल्दी उनके शरीर में फैट बढ़ने लगता है, और बहुत जल्दी उनका शरीर भारी होने लगता है, और जानवरों को काट कर बेचने वाले जो लोग हैं, उनके लिए तो सबसे अच्छा ये ही है, कि जो जानवर जितना ज्यादा भारी होगा जितना ज़्यादा बजन होगा उसमें मास उतना ज़्यादा ही निकलेगा बिक्री होगी तो उसमें मुनाफ़ा उतना ही ज़्यादा होगा तो मास उत्पादन करने वाली कमपनिया जानवरों को वो भोजन कराती है जो भोजन मनुष्य के लिए है अब वो मनुश्य का भोजन जब जानवरों को करा दिया जाता है तो मनुश्य के हिस्से में भोजन कम पढ़ना शुरू हो जाता है और वही भोजन की कमी हजारों, लाखों, करोडों लोगों को भूख से मार देती है अब मैं थोड़े आखड़ों की बात करता हूँ सारी दुनिया के जानवरों को गेहूं हैं, गेहूं से बनने वाली चीज़े हैं, मक्की हैं, मक्की से बनने वाली चीज़े हैं, बाजरी और बाजरी से बनने वाली चीज़े हैं, सोयाबीन और सोयाबीन से बनने वाली चीज़े हैं तो जानवरों को क्रशी उत्पन जो अनाज खिलाया जाता है, वो कुल अनाज का लगबग 40 प्रतिशत है भारत जैसे देशों में और 70 प्रतिशत है अमेरिका जैसे देशों में। जिनको गरीब देश कहा जाता है, आजकल अंग्रेजी भाषा में एक शब्द विक्सित हुआ है इन देशों के लिए, डवलपिंग कंट्रीज, विकाश शील देश या विकसंशील देश, तो भारत और भारत जैसे गरीब देश है, आप समझ लीजे, विकाश शील देश, तो दूसरी तरफ अमेरिका है, अमेरिका है, जर्मनी है, फ्रांस है, ब्रिटेन है, कनाडा है, और यूरोप के कई सारे देश है, इन देशों में कुल क्रशी उत्पादन का लगबग 70% जानवरों को खिला दिया जाता है, आप सोचिए, अमेरिका में कुल जितना गेहूं खाकर या क्रशी उत्पन खाकर जल्दी से मोटे हो जाएं, जल्दी से उनके शरीर में मास बढ़ जाएं, ज्यादा मास हो जाएं, ज्यादा मोटे हो जाएं, और उनको फिर काटकर उनका मास दुनिया में बेचकर, अमेरिका की मास बेचने वाली कमपनियां ज्यादा मुना दिया जाता है जानवरों को अगर उसत निकाला जाए 70 और 40 को जोड़ दिया जाए 110 और इसका उसत निकाला जाए तो 55 माने दुनिया में उसतन आधा अनाज जानवरों को खिलाकर उनको मोटा बनाकर फिर उनका मास कुछ लोग खाते हैं अगर इस तर्क को सीधा सा समझने की कोशिश करें कि आदे से जादा अनाज पहले हम जानवरों को खिलाएं उनको मोटा बनाएं फिर उनका मास हम खाएं इससे अच्छा सीधा सीधा ये है कि वो आधा अनाज सीधे ही हम खा जाएं तो जितनी जनसंख्या की आज पूर्ती हो रही है उससे दोगनी जनसंख्या की पूर्ती ऐसे ही हो जाएं तो आप बोलेंगे जी जानवर के लिए कहां से आएगा प्रकरती ने भगवान ने परमात्माने ऐसी सुंदर विवस्था की है कि जहां से आपके लिए भोजन आता है वहीं जानवरों के लिए भी पैदा हो उसके लिए अतिरिक्त प्रयास नहीं करना पड़ता, अगर आप खेती करते हैं, किसान हैं, तो आपको मालूम हैं, हम गेहूं पैदा करते हैं, तो गेहूं का ऊपर वाला हिस्सा तो हमारे काम आजाता है खाने के लिए, और नीचे का पूरा हिस्सा किसी गाए वेल भैस के काम उससे चारे और घास का जानवरों के लिए हो ही जाता है उसके लिए कोई अत्रिक्त प्रयास नहीं करना पड़ता इसलिए जानवरों की हमें ये चिंता छोड़ देनी पड़ेगी कि अगर हम उनको अनाज नहीं खिलाएंगे तो उनका पेट कहां से बरेगा उनका पेट भरने के लिए तो प्रकरती और परमात्मा ने विवस्था की हुई है आप उसकी चिंता मत करिए आप तो सिर्फ इतनी चिंता करिए कि अपने पेट में ये जानवरों को काट काट कर डालना बंद कर दीजे इनका मास खाना बंद कर दीजे सारी दुनिया की विवस्था तो बहुत सुन्दर और बहुत अच्छे से है मैं थोड़ी सी और बात समझाने के लिए कुछ आपके सामने आंकड़े रखना चाहता हूँ सारी दुनिया में इस समय मास का जो कुल उत्पादन होता है पूरी दुनिया में 200 देश हैं कुल मिलाकर भारत सहीत, अमेरिका सहीत, कनाड़ा, जर्मनी जैसे तो पूरी दुनिया के 200 देशों में कुल मास का एक साल में उत्पादन होता है 28 करोड 50 लाख मीटरिक टन एक मीटरिक टन में लगबग 1000 किलो ग्राम होते हैं तो 28 करोड 50 लाख मीटरिक टन मास का उत्पादन पूरी दुनिया में होता है इस पूरे के पूरे मास के उत्पादन को मास पैदा करने वाली कमपनियां बोल रही हैं कि दो हजार पचास तक हम इसको 46 करोड़ पचास लाक मीटर टन कर देंगे उस उत्पादन को मतलब जो उत्पादन आज हो रहा है उसका लगभग दोगणा वो कर देंगे 2050 तक इसका मतलब सीधा सा ये है कि मास उत्पादन करने वाली कमपनियां पूरी दुनिया में ताकत से लगी हुई है कि मास का उत्पादन बढ़े और ये मास का उत्पादन तब ही बढ़ेगा जब मास का उपभोग बड़े, मास का उपयोग बड़े, मास का जादा से जादा लोग उपयोग करें तो मास पैदा करने वाली कमपनिया पूरी दुनिया को मासाहारी बनाने के काम में लग गई है और उसके लिए उन्होंने कई तरह के तर्क और कुतर्क विक्सित कर लिए हैं और रात दिन वो प्रचार कर रही है उनके विग्यापन रोज तीवी पर आ रहे हैं भारत में भी आपने देखा है ना ये मास उत्पादन करने वाली कमपनियों का ही विग्यापन है संडे हो या मंडे कभी भी खाओ अंडे आपने देखा होगा और हमारे देश में मुझे बहुत शर्माती अफसोस होता है कि कई सिनेमा में काम करने वाले एक्टर एक्ट्रेसिस जो निजी जिन्दगी में शाकाहारी है वो पैसे के लालच में अंडों का विग्यापन करते है और हमारे देश के कुछ खिलाडी भी है क्रिकट खेलने वाले खिलाडी है अन्न खेल खेलने वाले खिलाडी है और हमारे देश के और भी कई ऐसे अच्छे लोग जिनको माना जाता है मीडिया में वो भी लग गए है तो पूरी दुनिया में मास का उप्योग बढ़े और मास का उप्योग बढ़े इसके लिए कमपनिया करोणों करोणों रुपए विग्यापन पे खर्च कर रही है तो अभी 28 करोड 50 लाक टन मास उत्पादन होता है 2050 तक उम्मीद है कि ये 46 करोड टन होगा अगर वो सफल हो गए तो और दूसी तरफ ये भी संभावना है कि अगर हम सफल हो गए भारत स्वाविमान अभ्यान सफल हो गया और सारी दुनिया में हमारे जैसे विचार के लोग सफल हो गए तो आने वाले संद 2050 में पूरी दुनिय मास का उपवोग जीरो होगा शून्ने होगा जीरो प्रतिशत होगा माने यह जो 28 करोड पचास लाक्त नाज हो रहा है ये 2050 तक आते आते खतम ही हो जाएगा बंदी हो जाएगा अगर हमारे जैसे लोग सफल हो गए और अपनी विचार धरा के लोग सारी दुनिया में ही है एक तरफ असुर लोग हैं जो मास पैदा कर रहे हैं मास खा रहे हैं और मास खिला रहे हैं और एक तरफ आपके जैसे देव लोग हैं देवता लोग हैं जो मासाहारी जीवन शैली के खिलाफ सारी दुनिया को शाकाहारी बना रहे हैं और इस अभियान को बढ़ा रहे ह और प्राणायाम के मादियम से और कोई कोई दूसरे लोग मेडिटेशन के मादियम से अलग अलग मादियमों से ये काम चल रहा है। 16 अमीर देशों में कुल मास उत्पादन का 60 प्रतिशत खपत होता है और 186 देशों में कुल मास उत्पादन का मात्र 40 प्रतिशत खपत होता है इसका मतलब बहुत साफ है कि गरीब देश अभी भी बहुत जादा धार्मिक हैं बहुत जादा नेतिक हैं गरीब देश अभी भी प्रतिशप मास का उपभोग होता है माने 28 करोड़ 50 लाख टन की आंकड़े को आप निकालेंगे तो लगबग 18-19 करोड़ टन मास का उपभोग और उत्पादन तो अमीर देशों में ही है गरीब देशों में तो काफी कम है इसका मतलब गरीब देशों में अभी भी शाकाहरी लोग जादा है सामिश लोग अमीर देशों में जादा है मैं इसको थोड़ा और आगे बात करूं यह अमीर देशों में और सारी दुनिया में जो मास का उपभोग और उत्पादन है इसमें मुर्गे मुर्गियों का जो उत्पादन है मुर्गे मुर्गियों के मास का वो कर चास लाख मीटरिक टन इस मास के उत्पादन के लिए हर साल पूरी दुनिया में 56 अरब जानवरों का कतल होता है 56 अरब जानवरों का माने 5600 करोड जानवरों का कतल होता है और ये बड़े जानवर हैं, बड़े जानवर कमाने गाय है, बेल है, भेंस हैं, ये बड़े जानवर हैं, बकरे हैं, बकरियां हैं, मुर्गे हैं, मुर्गियां हैं, वहां तक तो गिंती होती है, सूर भी इसमें है, उसके नीचे जो छोटे पक्षियों की गिंती है, वो कुखसान नहीं किया ऐसे जानورों को काट दिया जाता है 28,50,000,00 मास पैदा करने के लिए इस मास के उतपादन में भारत की क्या श्त्थी है उसके बारे में भी में बताना चाहता हूँ भारत में हर साल मात्र 58,000,00 मास का उतपादन होता है पूरी दुनिया में 28,50,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000, मास का उत्पादन है पूरी दुनिया के कुल मास के उत्पादन में भारत की हिस्ति 2.5 प्रतिशत उत्पादन की ही है माने अगर दुनिया के हिसाब से आंकडों में बात की जाए तो भारत में मास का उत्पादन अभी काफी कम है माने भारत में मास खाने वाले लोग काफी कम ह माने भारत में सबसे ज़्यादा संभावना है सबी लोगों के जल्दी से जल्दी शाकाहरी हो जाने की भारत में जनसंख्या के प्रतिशत के अनुसार में बात करूँ तो भारत में अगर मानले 115 करोड नागरिक रहते हैं तो आखणों के अनुसार इनमें लगबग 70 प्रतिशत नागरिक है जो शाकाहरी हैं, जो पूरी तरह से शाकाहर पे जीवन जीते हैं अपना और तीस प्रतिशत भारतवासी हैं जो मासा हरी हैं जो मास खाके अपना जीवन बिताते हैं भारत में मास के उत्पादन में गाय का मास चौदे लाख टन पैदा होता है बैस का मास करीब चौदे लाख टन पैदा होता है मटन करीब धाई लाख टन पैदा होता है बकरे बकरी का मास करीब साड़े चार लाक टन है सूर का मास छे लाक तीस हजार टन है मुर्गे मुर्गी का मास सोले लाक टन है और इस पूरे मास को पैदा करने के लिए भारत सरकार के पिछले साल के आंकड़े हैं 2008 के कि ये भारत में 58,00,00, प्रिक्टन मास पैदा करने के लिए 10,50,00, लाक जानवरों का पिछले साल कत्ल किया गया और ये 10,50,00, लाक जानवरों का कित्ल हमारे देश में किया गया इन में लगबग 4,94,00, जानवर हैं जो गाए बैल भेंस की कैटेगरी के हैं माने बड़े जानवर हैं और बचे हुए सारे छोटे जानवर हैं बकरे बकरी मुर्गे मुर्गियां आदी आदी तो भारत देश में लगबग 3,600 सरकार की रेजिस्टर्ड कतल खाने हैं और करीब 36,000 अन्रेजिस्टर्ड कतल खाने हैं इनके द्वारा कुल मिलाकर ये 10 करोड जानवर हर साल काटे जा रहे हैं और उसमें से 58,000,000 मीट्रिक टन मास पैदा हो रहा है ये भारत की स्थिती है इसी तरह चीन के बारे में अगर बात करूँ तो चीन में हर साल 12 करोड मीट्रिक टन मास पैदा होता है और इसी तरह अमेरि और दूसरे दूसरे देशों में उससे कुछ कम है अब ये जो मास उत्पादन हो रहा है सारी की सारी दुनिया में भारत सहित इस मास उत्पादन में 4-5 नुकसान सबसे बड़े हो रहे हैं मैंने आपसे सबसे पहले कहा कि जो अनाज हम मनुश्य को खिलाने के लिए पैदा क करते हैं वो अनाज का एक बहुत बड़ा हिस्सा जानवरों को खिलाया जा रहा है और जानवरों को मोटा बनाकर उनका मास खाया जा रहा है अगर जानवरों वाला अनाज सीधे मनुश्य को खाने को मिल जाए तो सारी दुनिया की भुकमरी खतम हो जाए एक बार में ही मैं आपको एक छोटी सी बात बताओं, United Nations ने अभी थोड़े दिन पहले कर इस्टडी कराई, सेयुक्त राष्ट ने एक अध्यन कराया, कि भारत में और दुनिया में हर दिन 40,000 लोग जिन में बच्चे भी शामिल है, बिना दूद और बिना रोटी के मरते हैं, 40,000 लोग हर दिन म बुक्मरी के कगार पर है, मैंने आप से कहा था कि साड़े 600 करोड की पूरी दुनिया है, उसमें 200 करोड लोगों को हर समय बुक्मरी की हालत रहती है, और इन में से 40,000 लोग हर दिन मर जाते हैं सारी दुनिया में बुक के कारण, अब इतने सारे लोग हर दिन मर रहे हों F.A.O. उन्होंने एक सर्वेक्षन किया और उनकी रिपोर्ट ये कहती है कि सारी दुनिया के मास खाने वाले लोग अपने मास के उपभोग में सिर्फ दस प्रतिशत की कटोती कर दें सिर्फ दस प्रतिशत माने जो लोग सारी दुनिया में मास खा रहे न उनमें से दस प्रति इसको दो तरह से समझ सकते हैं अमेरिका में हर आदमी साल में 165 किलो मांस खा जाता है चीन में हर आदमी साल में 95 किलो मांस खा जाता है यूरोप में हर आदमी साल में लगबग 135 किलो मांस खा जाता है यूरोप और कनडा मिला के तो कनडा और यूरोप में 130 किलो मांस आदमी सा में खा जाता है अमेरिका में 165 किलो खा जाता है चीन में करीब करीब 95 किलो मास हर आदमी साल में खा जाता है भारत में हर आदमी साल में जो मासा हरी है साड़े तीन किलो मास खा जाता है तो भारत की गिंती अगर अमेरिका, चीन और यूरोप की तुलना में करें तो बहुत नीचे आती है मास खाने वालों में फिर भी भारत के लोग अगर दस प्रतिशत मास कम खाएं या भारत में दस प्रतिशत लोग शाकारी हो जाएं अमेरिका में हर आदमी जो 165 किलो मास साल का खा रहा है वो अगर 165 किलो मास को 150 किलो कर दे साल में खाना या कनेडा का आदमी 120 किलो कर दे या 115 किलो कर दे और चीन का आदमी 80 किलो कर दे अपने अपने मास में दस प्रतिशत की कटोती कर दें अगर वो खाने में तो दुनिया के 200 करोड लोगों का हमेशा के लिए पेट भरा जा सकता है और 40,000 बच्चे जो रोज भूखे मर रहे हैं और बड़े लोग भी उनके साथ मर रहे हैं उनकी जिन्दगी में कभी भुकमरी से मौत नहीं हो सकती है मतलब सीधा सा ये है कि मासाहारी जीवन अगर छोड़ते हैं तो दुनिया के सारे लोगों को जिन्दा रहने के लिए रास्ता खुलता है दुनिया के लोगों का पेट भरता है ये कितनी बड़ी बात है और ये बात अभी अध्यन में से निकल कर आई है जो संयुक्त राष्ट्र की संस्थाओं ने किया है इसका मतलब बहुत साफ है कि दुनिया में जो लोगों को सेवा करनी है और लोगों का पेट भरना है लोगों का जीवन अच्छा बनाना है अगर सम मिलकर पूरी ताकत से एक ही काम में लग जाए कि लोगों का मास छुडा दें या लोगों को शाकाहरी बना दें तो इतनी बड़ी सेवा पूरी दुनिया की हो सकती है शायद ही कोई दूसरी सेवा उसके सामने हो भूके को भोजन देना और मरते हुए को जीवन देना इससे बड़े पुनिय का काम पूरी दुनिया में कोई नहीं होता है भारत के शास्त्रों में और भारत के पुराने रिशी महरशियों के द्वारा कई किये गए आप तो बचनों में जो सबसे महत्तु की बात है वो ये है भूके को भोजन देना मरते हुए को जीवन देना इससे बड़ा सेवा का और पुनि का कोई काम नहीं है तो अगर दुनिया के भूके लोगों को भोजन देना है मरते हुए को जीवन देना है तो हम सब पूरी दुनिया के लोगों को एकी काम में ताकत से लग जाना चाहिए लोगों को शाकाहरी बनाना चाहिए लोगों का मास छुड़वाना चाहिए दुनिया के लोगों को शाकाहारी हो जाने में कितने फाइदे हैं और दुनिया के लोग अगर मासाहारी बने रहे तो कितने नुकसान हैं, छोटी-छोटी कुछ बात हैं मैं आपको बताना चाहता हूँ, एक बात ये बताना चाहता हूँ, कि एक साथ पूरी दुनिया में सबस से जादा प्रदूशन अगर फैलता है तो मास खाने वाले लोगों के कारण फैलता है क्यों प्रदूशन में जिन जिन चीजों को हम गिनते हैं हवा जहरीली हो रही है पानी जहरीला हो रहा है हवा में कमी आ रही है पानी में कमी आ रही है और खेत के लिए काम आने वाली मिट में खराबी आ रहे हैं और जंगल तेजी से कट रहे हैं पूरी दुनिया में पेड़ों की संख्या कम हो रहे हैं यह सब कारण माने जाते हैं परियावरन प्रदूश्ड दुनिया में जो जो अध्यन हो रहे हैं वैग्यानिकों के द्वारा वो अध्यन ये बता रहे हैं कि सारी दुनिया में तेजी के साथ जो जंगलों में कटाई हो रही है उस कटाई का सबसे बड़ा कारण है मास उद्योग का बढ़ते चले जाना तेजी से जंगल खतम हो रहे हैं तेजी से जंगल कट रहे हैं वो मास उद्योग के कारण जंगल कट रहे हैं और जंगल खतम हो रहे हैं आप बोलेंगे वो कैसे हो रहे हैं मास का उत्पादन करने के लिए और उत्पादन को पैक करने के लिए और उस पैकिंग को एक जगे से दूसरी जगे भेजने के लिए सबसे ज़्यादा जो कच्चा माल खर्चो रहा है वो लकडी खर्चो रही है आपने देखा है मास्के जो पैकेट होते हैं जो डब्बे बनाए जाते हैं उन डब्बों में जो मेटीरियल इस्तेमाल किया जाता ह है जिन चीजों से वो डब्बे बनाए जाते हैं उन चीजों का सबसे ज़्यादा आने का काम वो जंगल से होता है जंगल में खास किसम के पेड़ों का कटना उसके द्वारा खास किसम के कागज का उत्पादन और उस खास किसम के कागज का पैकिंग के लिए उपियोग और एक जगे से दूसरी जगे भेजने के लिए और बड़ी पैकिंग का उपयोग इसमें सबसे ज़्यादा जंगल कटते हैं और उन जंगलों के कटने से सारी दुनिया में परियावरन का प्रदूशन हो रहा है बैग्यानिकों का ये कहना है कि तेजी के साथ जंगलों की समापती अगर हमें रोकनी है और जंगलों को बढ़ावा देना है तो ये मास उद्योग को बंद कर दिया जाए तभी ये संभव हो पाएगा अनिता वो संभव नहीं हो पाएगा दूसरा सारी दुनिया में पानी का सबसे ज़्यादा खर्चा अगर कोई करता है तो ये मास करना पड़े और एक किलो चावल पैदा करना पड़े एक किलो डाल पैदा करनी पड़े और एक किलो मास पैदा करना पड़े एक किलो मक्की और बाजरा पैदा करना पड़े और एक किलो मास पैदा करना पड़े दोनों इस तर पर उपयोग होने वाले पानी में कितना अंतर है जमीन आसमान का आप जानते हैं सबसे ज़्यादा पानी का उप्योग होता है चावल की खेती में चावल पैदा करने में सबसे ज़्यादा पानी लगता है उसके बाद दूसरे नंबर पर गन्ने की खेती में सबसे ज़्यादा पानी लगता है तो गन्ने और चावल की खेती मैंसे अगर एक किलो चावल हम पैदा करें एक किलो चावल पैदा करने में पांच हजार लीटर पानी खरच होता है खराब से खराब जमीन की बात कर रहा हूं मैं और अगर जमीन बहुत अच्छी है जमीन बहुत उपजाओ है जमीन में नमी बहुत है तो एक किलो चावल पैदा करने में मात्र तीन से साड़े तीन हजार लीटर पानी खर्च होता है तो एक किलो चावल पैदा करें तो अच्छी जमीन पर तीन साड़े तीन हजार लीटर पानी खर्च होगा खराब से खराब जमीन पर 5000 लीटर पानी खर्चोगा एक किलो चावल पैदा करने में एक किलो गेहूं अगर पैदा करना पड़े तो खराब से खराब जमीन पर जो पानी का खर्चा है वो 1500 लीटर है और अच्छे से अच्छे जमीन पर पानी का खर्चा 7-800 लीटर है अगर एक किलो मक्की और बाजरी पैदा करना पड़े तो एक किलो बाजरी पैदा करने में मात्र 500 लीटर पानी लगता है एक किलो मक्की पैदा करने में 700-700 लीटर पानी लगता है माने आप अगर देखना चाहें तो इस बात को देखें कि एक किलो चावल हो, या एक किलो गेहू हो, या एक किलो मक्की हो, या एक किलो बाजरी हो, इन सब को पैदा करने में अधिक से अधिक 5000 लीटर पानी और कम से कम 500 लीटर पानी खर्च होता है, माने 500 लीटर से लेके 5000 लीटर के पानी में एक किलो भोजन और अनाज पैदा होता अब दूसरी तरफ हम देखें, एक किलो मास पैदा करना पड़े, गाय का मास पैदा करना पड़े, जिसको बीफ कहते हैं, सुर का मास पैदा करना पड़े, जिसको पोर्क कहते हैं, और मटन आदी कोई भी मुर्गे मुर्गियों का मास पैदा करना पड़े, तो एक किलो मास प अंस्थाओं का कहना है कि एक किलो बीफ पैदा करें या एक किलो पोर्क पैदा करें या एक किलो मटन पैदा करें तो कम से कम 70,000 लीटर पानी खर्च हो जाएगा और एक किलो गेहूं चावल चना अधी पैदा करें तो 500 लीटर से 5000 लीटर में काम हो जाएगा मतलब सीधा सा ये है कि एक किलो अनाज पैदा करने में जितना पानी खर्च होता है उससे लगबग 10 गुना से लेकर 100 गुने तक जादा पानी खर्च होता है मास पैदा करने में अब आप जड़ा सोचिए कि सारी दुनिया में अगर एक किलो मास पैदा करने में 70,000 लीटर पानी खर्च हो रहा है तो 28,50,000,000 मीटर टन 28 करोड में 1000 का गुना कर लो इतने करोड किलो ग्राम और उसमें फिर 70,000 का गुना करो कितने करोड लीटर पानी की बरबादी होती है मा पानी एक ऐसी वस्तू है जिसको किसी भी रासाइनिक प्रकरिया के द्वारा कार खाने में नहीं बनाया जा सकता और कितने ही पैसे खर्च करके आपके घर में पैदा नहीं किया जा सकता पानी तो एक ऐसी वस्तू है जो प्रकरती के द्वारा ही हमको मिलती है प्रकरती की ए पाओ का छेतर बन जाता है तो बादल बरस पढ़ते हैं और पानी हमें मिल जाता है इसी प्रकरती की प्रकरिया के तहट एक-एक बून पानी मिलता है और उस एक-एक बून पानी का सबसे जादा दुरूपयोग अगर कहीं हो रहा है तो मास पैदा करने वाले उद्योगों में हो रहा है एक किलो मास के लिए 70,000 लीटर पानी की बरबादी मैंने दो दिन से इसका हिसाब निकाला तो मैं आपको एक सरल बात कहना चाहता हूँ आप अपने बातरूम में अपने इसनान घर में नल खोल के खड़े हो जाएए साथ मिनट तक रोज नहाईए छे महीने लगा करेंगे उतना पानी एक किलो मास पैदा करने में खर्च हो जाएए माने एक साधारन आदमी 6-7 महीने रोज 6 मिनट अपने उपर पानी डाले शौवर के द्वारा पानी डाले या बाल्टी और मग से नहाने की कोशिश करे तो 6 महीने लगातार कोई व्यक्ति नहाने में जित इसको एक दूसरे तरह से समझने की कोशिश करें अच्छे से अच्छा पानी पीने वाला व्यक्ति दिन में 3 लीटर पानी पिए और एक दिन में अगर वो 3 लीटर पानी पिए तो महीने में 90 लीटर पानी पिए साल में 900 लीटर पानी पिए या 1000 लीटर पानी पिए तो साल म में एक व्यक्ति जितना पानी पीएगा उतना पानी एक किलो मास पैदा करने में एक शण में खर्च हो जाएगा आप जड़ा सोचिए कितना बड़ा अत्याचार हो रहा है दुनिया में कि मैं आप अगर 70 साल जिंदा रहते हैं एक एक व्यक्ति जितना पानी का उपभू करते हैं 70 साल में पीने के लिए उतने पानी में एक किलो मास पैदा होता है हम छे महीने नहाने में जितना पानी के लिए जितने पानी का खर्चा हो रहा है उतने ही पानी में 20 करोड परिवारों का जिंदगी भर के लिए 100 साल की जिंदगी मानी जाए तो जिंदगी भर के लिए पानी का खर्चा निकल सकता है इसका मतलब समझते हैं सारी दुनिया में 20 करोड परिवार भारत देश में हैं तो पूरी दुनिया में भारत जैसे देश लोगों का जिंदगी भर के लिए खर्चा निकल आए इतने पानी का उपवोग भारत के लोग कुल मिलाकर जितना करते हैं, उतना दुनिया का मास उद्योग पानी को बर्बाद कर देता है मास के उत्पादन में, कितनी पानी की बर्बादी हो रही है, इस मास के उत्पादन में आप सोचे, करोड़ों लोगों को पीने के लिए पानी नहीं मिल रहा है दुनिया में, और इधर मास उद्योग हजारों करोड लीटर पानी की बरबादी कर रहा है हमें अफसोस है ये कहते हुए कोई खुशी नहीं होती आजादी के 63 साल के बाद भी इस देश में लगबग 14 करोड परिवारों को पीने का शुद्ध पानी नहीं है 20 करोड तो कुल परिवार हैं 6 करोड परिवारों के पास तो पीने का शुद्ध पानी है 14 करोड परिवारों के पास पीने का शुद्ध पानी नहीं है 14 करोड परिवारों की माताओं बहनों को पीने का शुद्ध पानी लेने के लिए अपने अपने घर से 3-4-4 किलो मीटर दूर पैदल जाना पड़ता है, एक बाल्टी पानी लाना पड़ता है, और भारत देश में 14 करोड परिवारों में ये द्रश्य रोज देखने को मिलता है, कि माताएं बहने सबेरे 3-4 बजे उठती है, एक खाली बाल्टी लेके जाती है, उसमें पीने का पानी भरके लाती है, फिर भोजन बनाती है, फिर दुपैर को वही बाल्टी खाली लेके जाती है, फिर पीने का पानी लाती है, फिर शाम का भोजन बनता है, और इसी में उनका पूरा जीवन तमाम होता है पीने का पानी लाने और भोजन बनाने में तो 14 करोड़ परिवारों को भारत में पीने का शुद्ध पानी ना मिले और भारत जैसे देश में मास उत्पादन करने वाली कमपनिया हजारों करोड़ लीटर पानी का दुरूपयोग करें और सारी दु आए और अत्याचार क्या होता है जब जानवरों का मास बाजार में बिकता है तो उनको कतल किया जाता है कतल करने के लिए कतल खाने बनाए जाते हैं इन कतल खानों में जब जानवरों को कतल किया जाता है तो बहुत बेरहमी के साथ किया जाता है बहुत हिंसा होती है बहुत किया जाता है और जानवरों का कतल होते समय उनकी जो चीतकार निकलती है उनके शरीर से जो stress hormone निकलते हैं और उसकी जो shock waves निकलती है वो पूरी दुनिया को तरंगित कर देती हैं कमपाय मान कर देती हैं आपको एक छोटे से उधारन से समझाता हूं जब किसी जानवर को काटा जाता है तो क्या इस्थती होती होगी आप इसको थोड़ी देर की कलपना करके समझने की कोशिश करिए आपके उपर अगर कोई व्यक्ति हमला करे और आपको मार डालने की करे तो आपने महसूस किया है आपके दिल की धड़कन बढ़ जाती है उस समय आपने महसूस किया होगा आपके माथे पे बहुत तेज पसीना आने लगता है आपकी हतेलियों में पसीना आने लगता है आपके पाउं में पसीना आने लगता है आपके दिल की धड़कन बढ़ जाती है आपका ब्लड प्रेशर बहुत तेजी से बढ़ने लगता है माने शरीर में कुछ खास तरह के परिवर्तन आते हैं जब कोई हमारे उपर हमला करता है और हमला करने की इस्तिती में हमारा शरीर हमारा मन दो ही प्रयास करता है या तो हमला वर से हम लड़ जाएं जान बचाएं तीसरा कोई प्रयास आपका शरीर उस समय नहीं कर सकता तो आप सोचिए कि जब आपके ऊपर कोई हमला करने के लिए तैयारी करता है और आपके शरीर में इस तरह के बड़े परिवर्तन आते हैं तो जानवरों की जब हत्या की जाती है तो उनके ऊपर जब हम विए फिल्में बनाई है वो सारी दुनिया में अभी उपलब्ध है कभी आप चाहें तो आपको भी वो सब दिखाई जा सकती है लेकिन मैंने तो वो फिल्में देखी है मुझे तीन-तीन दिन नीद नहीं आई है मौत सारे दिन तक खाना खाने का दिल नहीं किया है इसलिए आभी बार लगता है कि लोगों को यह हिंसा क्यों दिखाई जाए कुरूर्ता क्यों दिखाई जाए बहुत हिंचाथज्श के लिए मजबूर आकि काएते पहले तो औंको भूखा रखा जाता और बार भूखा रखें? उनके शरीर को कमजोर किया जाता है फिर इनके उपर गरम पानी की बोचार डाली जाती है और वो गरम पानी 70 डिग्री सेंटीग्रेट से लेके 100 डिग्री सेंटीग्रेट तक का होता है उस गरम पानी की बोचार में जानवरों का शरीर फूलना शुरू हो जाता है उसमें सूजन आना शुरू हो जाती है जब शरीर पूरी तरह से फूल जाता है गाये बैल भेंस तड़पते रहते हैं चीखते रहते हैं चिलाते रहते हैं तब जीवित इस्थती में उनकी खाल को उतारा जाता है और जीवित इस्तिती में खाल को उतार कर जो खून इकठा होता है वो खून भी जीवित इस्तिती में इकठा किया जाता है फिर गर्दन पे एक तरफ छोटा सा खट लगाया जाता है गर्दन एक तरफ लुड़क जाती है फिर उसमें से भल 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 खून निकलना शुर का एक एक अंग उसमें से निकाला जाता है अंदर की अंतडियों को खीच के निकालते हैं बड़ी आंत को खीच के निकालते हैं छोटी आंत को खीच के निकालते हैं माने इतनी जादा बरबरता और क्रूरता के साथ उनको कतल किया जाता है अक्सर ये देखा गया है कि जानवर कि कोई उनकी चीख पुकार सुन नहीं सकता सिवाए उन बहरे कानों के जो रोज उनको काट-काट के उनके मासको डबों में पैक करते हैं। बहुत करूरता होती है। अब आप क्या समस्ते हैं यह जो करूरता होती है। इस क्रूरता में जानवरों की जो चीतकार निकलती है, जो चीखे निकलती है, वो पूरे वातावरण में ही घूमती रहती है। आज का जो आधुनिक विज्ञान है उस आधुनिक विज्ञान ने ये सिद्ध किया है कि मरते समय किसी व्यक्ति के मूँ से निकली गई चीख पुकार वो जानवर हो या व्यक्ति हो अगर उसको कुरूरता से मारा जाता है अगर उसको हिंसा से मारा जाता है तो उसके शरीर से निकलने वाली जो चीख पुकार है उनको वाइब्रेशन्स में उनको वेवस की थियोरी में जब समझाया जाता है तो इस्ट्रेस हार्मोन जो निकलते हैं शरीर से और उनसे जो और अन्य सभी मनुश्यों के मन में नकारात्मक भाव जादा से जादा आते हैं और नकारात्मक भाग जब जादा से जादा लोगों में आते हैं तो हिंसा करने की प्रवर्ती लोगों में बढ़ती है तो जानवरों को हिंसा करके जिस तरह से मारा जाता है उस हिंसा की प्रतिक रही हैं सारी दुनिया में ये सीदे सादे भोले भाले स्वस्त लोगों के मन मस्तिश्क को इतनी जादा प्रभावित कर रही हैं कि लोग बहुत जादा नकारात्मक और हिंसक हो रहे हैं और पिरकार आत्मक्ता और हिंसा सारी दुनिया में बढ़ रही है, तो अत्याचार और पाप पूरी दुनिया में बढ़ रहा है, वो जानवरों की होने वाली हत्या है. दिल्ली विश्व विद्याले में दो पर्फेसर हैं, जिनोंने पिछले 20 साल इस पर रिसर्च किया और अध्यन किया है उनका तो ये दावा है वो दोनों प्रोफिसर इस देश के एक का नाम है शिरी मदन मोहन और एक दूसरे उनके सयोगी बहुत बड़े भौतिक शास्त्री हैं दोनों भारत सरकार ने उनको पुरुशकार दिया ह इस बात के लिए उनकी फिजिक्स की रिसर्च ये कहती है कि जानवरों को जितना जादा कतल किया जाएगा जानवरों को जितना जादा हिंसा से मारा जाएगा उतना ही अधिक दुनिया में भूकम पाएंगे उतने ही अधिक दुनिया में जल जले आएंगे उतने ही अधिक संतुलन बिगडेगा असंतुलन बढ़ेगा ये कोई जोतिश व्यक्ति का कहना नहीं है कोई पाखंडी व्यक्ति का कहना नहीं है भौतिक शास्त्री इस देश में जिनको भारत सरकार ने पुरुषकार दिया है प्रोफसर मदन मोहन उनकी रिसर्च है उनकी थीसिस है 20 साल काम उनका अभ्यास किया और उन्होंने पाया कि जादा से जादा दुनिया में प्राकर्तिक रूप से जो दुरुखटना हो रही है उनका एक बड़ा कारण कतल खाने है और उनमें से निकलने वाले जानवरों की चीख पुकार है बहुत बड़ा नुकसान पूरी दुनिया इसमें जेल रही है और एक बहुत बड़ा नुकसान हो रहा है पूरी दुनिया को एक तरफ जानवर कट रहे है मनुष्य का खाना जानवरों को खिला जाए जाए तो है ही मनुष्य के लिए जो इस्थान सुरक्षित है रहने के लिए और जीवन यापन करने के लिए उस इस्थान को जानवरों के लिए आरक्षित किया जा रहा है क्योंकि ये जो कतल खाने बनते हैं इन कतल खानों की जगह एक दो वर्ग मीटर की नहीं होती एक दो वर्ग किलो मीटर की नहीं होती हजारों हजारों वर्ग किलो मीटर में कतल खानों के चरागहा बनाए जाते हैं और उनमें रेंच बनाए जाते हैं जिन इस्थानों पर आदमी रह सकता है मनुश्य रह सकता है ऐसे हजारों किलो मीटर के इस्थान जानवरों के बाड़े के रूप में विक्सित किये जाते हैं ताकि कतल करने वाले जानवरों को वहां विक्सित किया जा सके और उन जानवरों को फिर वहां बढ़ा करके उनका मास लोगों को खिलाया जा सके मैं एक और छोटा सा उधारन आपको देना चाहता हूँ कितनी कुरूरता है इस दुनिया में जो जानवरों के हिंसा करने वाली दुनिया है या अत्याचार करने वाली दुनिया है गाए के बच्छडे का मास अभी पूरी दुनिया में लोक प्रिय हो रहा है गाय का मास तो सारी दुनिया में बिस्ट के नाम पे खाया जाता है वील नाम पर एक मास बनता है जो गाय के बच्छडे का होता है ये वील मास यूरोप और अमेरिका में सबसे ज़्यादा खाया जाता है उसके बारे में पता किया जब मैंने तो मालूम हुआ गाय का बच्छडा या बच्छडी जब पैदा हो जाता है और मात्र 24 गंटे का होता है तब ही उसको उसकी मां से अलग कर दिया जाता है मात्र 24 गंटे की देरी में आप जानते हैं गाय वैसी ही है जैसे कोई मां होती है जैसे कोई इस्तरी होती है कोई इस्तरी कोई भी मां अपना दूद बच्चे को पिलाए और उसको बढ़ा करें गाय का दूद पीने से बच्चे में थोड़ी पुष्ट्री आती है ताकत आती है उसकी माश्पेशियों का विकास होता है उसके शरीर का विकास होता है एक दिन का भी बच्चा नहीं होता जन्म लेते ही उसको हटा पर दिया जाता है फिर उस बच्चे को ले जाकर एक ऐसे इस्थान पर रखा जाता है जहां ना वो खड़ा हो सकता है ना बैठ सकता है ना लेट सकता है आप दोस्तों हमारी वीडियो प्रफेट पानी के लिए अमारे यूट्योब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें लेट भी ना सके कितना संकुचित और कितना छोटा सा इस्थान होगा वहां ले जाकर एक दिन के गाई के बच्चे को रख दिया जाता है और फिर उसको उतनी ही बेदर्दी से कतल किया जाता है जो थोड़ी देर पहले मैं आपसे बता रहा था एक तरफ गरदन काटके खू का मास होता है क्योंकि यह सबसे ज़्यादा नरम होता है सबसे ज़्यादा मुलाहिम होता है जो मास वाले लोगों वो कहते हैं कि यह सबसे ज़्यादा स्वादिस्ट भी होता है तो कुछ लोगों के जीव का स्वाद बना रहे और कुछ लोगों को यह नरम मुलाहिम मास मिल कि वहार अजालता रहे इसके लिए करोणोंं गाय के बच्चों को जन्म लेने के गंटे के अंदर बच्चों को माہ से अलग कर दिया जाता है और इयसे इसथा में जाता है जहां को हो सके ना बैठ सके ना लेट सके और उसके बाद उनकी बरबरता से निर्ममता से हत्या की जाती है और कुछ लोगों को अपने पेट की आग उसी से बुझाने का रास्ता खुलता है आप सोचिए इतनी खतरनाक और इतनी दुष्ट राक्षसी प्रवर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर् बड़ते बड़ते सारी दुनिया की करोड़ों गाए के लिए नासूर बन गया कैलिफोर्णिया में दुनिया का सबसे बड़ा खाना चलता है कैलिफोर्णिया का जो कतल खाना है उस कतल खाने का आंकड़ा है कि एक दिन में वहां 36,000 गाए काटी जाती है भारत का सबसे किता है कि कैई वार मैंने ये देखा, कि गाई के एक दिन के बच्चे को जब हम कतल करने के लिए गाय से छीन कर ले आते हैं तो वो गाय पागलों की तरह से अपने बच्चे को ढूनने के लिए भागती है और रास्ते में कोई भी मिल जाए उसको टक्कर मार सकती है उसको घायल कर सकती है उसको अपना बच्चा देखना होता है उसको चूमना होता है और वो कहता है हमने देखा है कि गाए के बच्चे को काटते समय उसका कतल करने के समय गाए पागलों जैसी इस्थती में विवहार करने लगती है और अंत में फिर उस गाए का भी कतल किया जाता है आप सोचिए कि बच्चे का कतल किया गाए पागल हो गई और और उस गाई का मांस लोग खा रहे हैं तो वो पागल नहीं होंगे आप सोचिए गाई अपने बच्चे को ढूणने के लिए बिलखती है, तड़पती है, परेशान होती है जैसे कोई मां होती है वैसे ही गाई होती है तो अमेरिका के कैलिफॉर्णिया के कतल खाने में काम करने वाला आदमी लिखता है अपनी उस बुकलेट में कि मैंने कई बार अपनी आँखों से देखा है कि गाई पागलों की तरह से घूमती है, बच्चे को ढूणती है जब नहीं मिलता है और रास्ते में कोई भी मिल जाए उसको, वो उसको टकर मार देती है, घायल कर देती है इतनी शक्ती उस गाई में पैदा हो जाती है, हालांकि वो गाई एक ही दिन की सद्य प्रसूता होती है माने एक दिन पहले ही माँ बनी होती है, फिर भी अपने बच्चे को ढूणने के लिए तड़पती है और इतनी ताकत उसमें आ जाती है ऐसी स्थती में करोडों करोडों गायों को परेशान करके, तड़पा के, उनके बच्चों को उनसे चीन कर, उनको बिलखता छोड़कर जब कतल किये जाते है और उसका मास दुनिया के लोगों को परोसा जाता है, तो किस तरह के लोग बनेंगे इस मास को खाने वाले, किस तरह की वरत्ती होगी ऐसे लोगों की जो इस तरह का मास खाते हैं, आप उसका अंदाजा लगा सकते हैं हमारे भारत में हजारों वर्षों से एक बात कही जाए और वो बात सौ प्रतिशत सच है जैसा खाओ अन वैसा बने मन अगर आप ऐसे तडपती हुई गाय के बिलखती हुई गाय के बच्छडे का मास खाएंगे या जानवरों पर कुरूर हिंसा दारा पैदा किये हुए मास को आप खाएंगे लुटे लफंगे लुटेरे बलातकारी व्यवचारी लोग पैदा हो जो इस तरह के मास को खाने के बाद निकलें उनमें से सात्विक लोगों के निकलने की तो दूर दूर तक संभावना नहीं क्योंकि हम जानते हैं और मानते हैं जैसा खाओ अन वैसा बने मन तो इस तरह का मास अगर खाते हैं और उस तरह के मास को खाकर हम हमारा जीवन चलाते हैं और उसको आगे बढ़ाते हैं तो इससे जादा तो खराब लोगों के पैदा होने का दूसरा कोई तंत्र दुनिया में नहीं है इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि ये मास खाने वाले लोगों के बारे में और मास का उत्पादन करने लोगों के बारे में सारी दुनिया में एक राय बननी चाहिए और एक अभ्यान चलना चाहिए कि हर मासा हारी आदमी को समझाया जाए और उसको शाकाहरी बनाया जाए और मास पैदा करने वाले उद्योगों को कहा जाए कि भाई तुमको पैसा कमाना है उद्योग चलाना है रोजी रोटी चलानी है तो दुनिया में बहुत सारे अच्छे काम है करने के लिए ग्यहूं का उत्पादन करो, मास का उत्पादन क्यों करते हो, चावल का उत्पादन करो, मास का उत्पादन क्यों करते हो, दूद का उत्पादन करो, मास का उत्पादन क्यों करते हो, दही और घी का उत्पादन करो, मास का उत्पादन क्यों करते हो, क्योंकि दूद दही घी भी उनी जान जो शौट में बर्गर कह देते हैं, उसका मूल नाम है हेंबर्गर, यह हेंबर्गर जो बनाया जाता है, यह गाय के मास से बनाया जाता है, यह गाय के मास से बनने वाला हेंबर्गर, यह बनता है, मैं थोड़ी देर जो पहले बना था, गाय के एक दिन पहले के पैदा हुए बच्चे के मास से हेंबरगर उसी से बनता है गाय का बच्छडा जो पैदा हुआ 24 घंटे में गाय से उसको अलग कर दिया उसका कतल करके जो मास पैदा हुआ उससे हेंबरगर बनता है तो यह जो हेंबरगर बनाया जाता है सारी दुनिया में और इसको बनाने वाली जो कंपन हैं पूरी दुनिया में वो इसी तरह गाय का पालन करती हैं और बच्छडों को गायों से अलग करकर के उनका मास बनाते हैं अब यह हैंबर्गर बनाते समय इसका रंग सफेद रहे और इसका रंग लाल हो आए उसकी कीमत में जमीन आसमान का अंतर आ जाता है अगर सफेद रंग का मास है वो बहुत कीमती है लाल रंग का मास हो जाएगा उसकी कीमत गिर जाती है तो गाय का बच्छडे का मास हैंबर्गर बनाते समय पूरा सफेद रहे एकदम वाइट एंड वाइट रहे उसमें थो आप जानते हैं एक बीमारी होती है एनीमिया जिसको हम सब कहते हैं रक्त की कमी खून की कमी रक्त की अलपता खून की अलपता तो गाय के शरीर में अगर खून जरूरत से जादा है तो उसका जो मास निकलेगा और उसके बच्चे का मास निकलेगा वो हलके लाल रंका हो जाए बनाते हैं रक्त की अलपता नाम की बीमारी का शिकार बनाया जाता है और गाय को इस बीमारी का शिकार बनाके उसके बच्चे को इस बीमारी में लाया जाता है तो गर्ववती होती है मां बनने वाली होती है तो गर्व के समय में उसको जो पोशन मिलना चाहिए ताकि उसको र हमारे घर में हमारी मां की देखवाल करते हैं जो गर्भवती होती है और हमेशा यह द्यान रखा जाता है कि गर्भवती मां को कभी भी रख्त की कमी न षो खून की कमीना हो इसके लिए डॉक्टर तरह द्रहएं लिखता हैं घर सफेद रंग का मास मिले तो जादा अच्छा बनेगा तो उसके लिए गाए के खून में कमी आए गाए के बच्चे के खून में कमी आए तो गाए को गर्भावस्था में पूरा खाना नहीं देते आधा भूका रखते हैं उसको पिक भी तो उसके कुल भूख का मात्र एक तिहाई खाना ही देते है और कितने दिन लगबग गाय के पूरी गर्भावस्था के समय में जो वो लगबग नौ महीने दस महीने तक गाय लगबग नौ महीने में माँ बनती है भैस लगबग दस महीने में माँ बनती है तो गाय को 9 महिने तक लगाता और पूरा भोजन ना देकर कम भोजन देकर उसकी जरूरत का एक तिहाई और आदा ही भोजन देकर उसको जिन्दा रखा जाता है और मरने पाए और ठीक से जिन्दा भी न रहने पाए उसी इस्त्री में उसको रखे उसको खून की कमी पैदा की जाती है और उस खून की कमी में उसका मास थोड़ा सफेद हो जाता है आपने देखा है किसी व्यक्ती में खून की कमी हो किसी मा बहन बेटी को खून की कमी हो न तो लगती है कि वो थोड़ी गोरी है बहुत सारी माताईं, वहने बेटियां जो दिखने में बहुत गोरी लगती है उनका जब रक्त परिक्षन किया जाता तो पता चला खून की कमी होती है उनको लगता है कि वो गोरी दिख रही है, ज्यादा सफेद दिख रही है रंग में थोड़ा हल्का पीलापन आया लापन लाए जाता है ताकि उसका मास सफेद निकले उसके बच्चे का मास सफेद निकले और उसके बाद फिर उसकी हत्या हो और उसकी हत्या के बाद मास सारी दुनिया में बेचा जाए इतनी क्रूरता गाए बच्चे और जानवरों के साथ मास का उत्पादन करने वाले अमेरिका में काटी जाती जब हम रात को सोकर सबेरे उठते हैं और standards 12 गंटे हमारे दिन के बीथ जाते हैंतम इतनी देर में अमेरिका उपत्रब करत जाती है अमेरिका में केंद्र स्तर पर कानून है, राज्य स्तर पर कानून है, अमेरिका में 50 राज्यों की राज्यों की राज्य सरकारों ने गाय को कतल करने के लिए कानून बना रखे हैं, लेकिन भारत में तो 17 राज्य ऐसे हैं, जिनकी राज्य सरकारों ने गाय के संरक्षण के लि अमेरिका में हर साल लगबग एक हजार करोड जानवर कटते हैं हर साल एक हजार करोड जानवर कटते हैं इसी तरह यूरोप के देशों में हर साल करीब साथ सो करोड जानवर कटते हैं इसी तरह चीन में हर साल लगबग 350 से 400 करोड के आसपास जानवर कटते हैं और भारत में हर साल मैंने आप से करीब 10 करोड जानवर कटते हैं सारी दुनिया में ये कटने वाले जानवर की संख्या लगातार बढ़े और इसकी व्रद्धी हो इसके लिए मास उत्पादन करने वाली कमपनिया लगी हुई सारी दुनिया में सबसे जादा शोध हुई है पिछले 50 साल में इस विशह पर कि शाकाहारी जीवन अच्छा या मासाहारी जीवन अच्छा दुनिया के सभी वैग्यानिकों ने और अक्टरों ने ये बताया है अमेरिका के भी वैग्यानिक, यूरोप के भी वैग्यानिक, भारत के वैग्यानिक, चीन के और लेटिन अमेरिका के दुनिया के सभी छेत्रों के वैग्यानिक इस बात पर सहमत है कि शाकाहरी व्यक्ति ज़्यादा स्वस्थ होता है, मासाहरी व्यक्ति हमेशा बीमार रहता है और हमेशा तकलीफों में रहता है इनको अगर आंकडों में मैं बताने की कोशिश करूँ तो एक शाकाहरी आदमी को एक मासाहरी आदमी की तुलना अगर करें कि एक साधानन आदमी में अगर साल पर में कैंसर विक्सित होने की संभावना है तो मासाहरी आदमी में उससे 23 गुना कम समय में कैंसर होने और विक्सित होने की संभावना इसको और सरल भाशा में समझाओं एक शाकारी आदमी को 23 साल में अगर कैंसर होगा तो एक मासाहरी उससे 23 साल पहले मरेगा कैंसर की स्थिती में इसी तरह से डाइबिटीज है और हर्ट अटेक है डाइबिटीज और हर्ट अटेक के बारे में सारी दुनिया के वेग्यानिकों का यह हैं कि जो शाकारी आदमी है उससे 40 गुना ज्यादा संभावना है मासाहरी आदमी के डाइब सारे दुनिया के वेग्यानिक इस बात पर सहमत है कि शाकाहरी जीवन ही स्वस्त जीवन है और शाकाहरी जीवन को जीकर ही आप जादा दिन जिंदा रह सकते हैं मासाहरी ओके तो बहुत जल्दी पूटेंगे और मरेंगे इसमें संभावना ही क्या-क्या है जो मासाहरी रहा है वो बहुत ही खराब तरीके से होता है सबसे बड़ा खराब तरीका कि जानवरों को जहां पाला जाता है और रखा जाता है वो जगे बहुत छोटी होती है और जानवर उसमें जादा भरे जाते हैं और छोटी जगे में जादा जानवरों को जब भरा जाता है तो जा लेता है क्योंकि वो तनाओं में रहता है हमेशा है और तनाओं में रहने का कारण क्या है एक सुर को रहने के लिए कम से कम जितना इस्थान चाहिए उतने में दस सुर को रख देते हैं एक मुर्गे को रहने के लिए कम से कम चार स्कुएर फिट जगे लगती है चार स्कुएर फिट में तो दस मुर्गों को जबर जस्ती रख देते हैं एक गाय को रहने के लिए नियूनतम जितनी जगह चाहिए उसमें दस गाय को रख देते हैं एक बेड़ को रहने के लिए बकरी बकरे को रहने के लिए जितनी जगह चाहिए उसमें दस गुने जादा रख देते हैं तो जानवर हमेशा तनाव में रहते हैं, क्योंकि जगे कम होती है उनको रहने के लिए, आप ही एक इसको रहने की कोशिश करके देखिए कभी, एक कमरा है जिसमें एक व्यक्ति आसानी से रह सकता है, उसमें दस लोग रहना शुरू कर दीजे, और लगातार दो, चार, छे मही इने रहकर देख लीजे, आप अच्छे खासे स्वस्थ आदमी है, पागल होने की स्थिती में आप आ जाएंगे, तो इतना बढ़ जाएगा, चिर्चिडापन आपको इतना बढ़ जाएगा, अच्छानिया आपको इतनी बढ़ जाएंगी, तो वो जानवर तो महीनों महीन उनके शरीर में उस समय होता है, और उसी समय जब उनको काटा जाता है, तो भय और उनको होता है, डर और उनको होता है, तो डर और भय की स्थिती में जब जानवर काटे जाते हैं, तो उनके खून में वो सारे के सारे निगेटिव हार्मोन्स या इस्ट्रेस हार्मोन्स जो तनाओ देने वाले हार्मोने वो रहते हैं और थोड़े बहुत मास में भी रहते होंगे मास पेशियों में भी रहते होंगे और मास पेशियां और मास का ही हिस्सा है जो लोग खाते हैं तो उनके शरीर में वो सब जाते हैं और उसके कारण तरह तरह की बीमारियां लोगों को ह होती हैं इसलिए दुनिया में कहा गया है कि मासाहारी लोगों को शाकाहारी लोगों की तुलना में होती है और उनके मरने की सबसे जल्दी संभावना होती है इसके अलावा दुनिया में और एक महत्व की बात गई है वो ये कि जो शाकाहारी लोग हैं उनमें दया, प्रेम, करुणा ये सबसे ज़्यादा तीवर गती से और सबसे उच्छ स्थती में मिलती है सारी दुनिया में कई जगे अभ्यास किया गया अभी जगे अध्यान किया गया अलग-अलग समू बनाकर एक तरफ मासारी लोग एक तरफ शाकारी लोग है तो देखा ये गया कि जो शाकाहरी लोग है उनमें प्रेम है उनमें करुणा है, उनमें बातसल है, उसमें ममत्त्व है, सब तरह के मानवी अगुण सबसे ज़्यादा शाकारी लोगों में है. और हिंसा है, हिंसा के साथ साथ चोरी, चपाटी, डकैती, बलातकार की भावना, एक दूसरे को दुष्टता के इस तर पर देखने की भावना एक दूसरे को नुकसान पहुंचाने की भावना ये सबसे ज़्यादा देखी गई है मासाहरी लोगों में होती है और दुनिया में हम देख भी रहे है कि इस समय जो हिंसा का सबसे बड़ा दौर चल रहा है पूरी दुनिया में जहां सबसे ज़्यादा हिंसा हो रही है पूरी दुनिया में आप ध्यान दीजिए वो सारा का सारा इलाका मासाहरी लोगों का है और मासाहरी लोगों के इलाके में होने वाली जो हिंसा है, वो जल्दी खतम नहीं होती है, दस, बीस, पचास साल नहीं, सेकड़ों सेकड़ों साल वो हिंसा चलती है, और हिस हिंसा में से प्रति हिंसा चलती है, और वो पूरा इलाका हमेशा के लिए अशान्त और अशान्ती मे डूब जाता है दुनिया में जहां शाकाहार बहुत ज़्यादा है उन देशों में आप देख लो काफी शांती मिलेगी मैंने ये देखा इस अध्यन में कि जो शाकाहारी लोग हैं वो गरीब हैं बुकमरी के शिकार हैं उनमें कुछ महमारियां भी हो सकती हैं लेकिन सबसे ज अशांती उनी के इलाके में हैं जहां सबसे ज़्यादा शाकारी लोग हैं पूरी दुनिया और जहां मासाहारी लोग हैं उनमें अमीरी हो सकती हैं उनमें अमीरी हैं उनमें सम्रुद्धी हैं उनमें संपत्ती हैं लेकिन सबसे ज़्यादा हिंसा उनके बीच में हैं और मान सबसे ज़्यादा है एक छोटे से देश की कहानी बताता हूं इस्पेन नाम का एक देश है और स्वीडन नाम का एक देश है स्वीडन को दुनिया में कहा जाता है सबसे ज़्यादा अमीर देश है स्वीडन को कहा जाता है वहां विकास का मांदंड सबसे उचा है परम पुझन स्वीडन के बारे में कहा जाता है कि वहां के लोगों को कोई दुख नहीं है कोई तकलीफ नहीं है कोई परिशानी नहीं है उनके ब्रश्टा चार नहीं है उनके मारा मरी नहीं है उनके वगेरा वगेरा बहुत सारे दुख नहीं है उस स्वीडन के बारे में अभी में अधियन किया वो इस बात के लिए, कि स्वीडन की सडकें दुनिया में सबसे अच्छी हैं, सबसे अच्छी सडकें हैं, पूरी दुनिया में स्वीडन में हैं, ऐसा कहा जाता है कि स्वीडन की सडकें हैं, वो रबर की सडकें हैं, जैसे आप रबर की सडक पर चल रहे हैं, तो Sweden के इतनी अच्छी है लेकिन Sweden के वग्यानिकों का कहना है कि सबसे ज़्यादा दुनिया में पीट दर्द के मरीज अगर कहीं है तो वो स्वीडन में है जिनकी सडकें सबसे अच्छी है जहां पर गाड़ी ऐसे चलती है जैसे पानी में मचली फिसलती हो वहां के लोगों के पीट में दर्द क्यों होना चाहिए भारत जैसे देश की सड़कों के बारे में ये कहा जाए तो समझ में आता है क्योंकि भारत में तो सड़के कम है खड़े जादा है यहां तो सड़क के बीच में खड़े नहीं है खड़ों के बीच में से सड़क निकलती है यहां के लोगों के पीट में दर्द हो तो समझ में आता है पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा लेकिन स्वीडन के लोगों के पीट में सबसे ज़्यादा दर्द क्यों है तो वहां के वैग्यानिकों का कहना है कि यह सिक्को सोमेटिक डिसॉडर है वहां के लोगों को बनो दैहिक जो चिकित्सा करने वाले वैग्यानिके वो कह रहे हैं कि इसकी जादा संतुलन में से पैदा हुई बीमारियां है उनके सडकों से कोई लेना देना नहीं है और उनका कहना भी बीमारियों का एक बड़ा कारण उनके हैं वो मासाहरी भोजन है और मासाहरी जीवों की हत्या है और उनसे निकलने वाली हिंसा है तो ये अभी अध्यन सारी दुनिया में हो रहे हैं और बता रहे हैं कि कैंसर जादा हो रहे हैं, डाइबिटीज जादा हो रहे हैं, हरटटेक जादा हो रहे हैं, ब्रेन हेमरेज जादा हो रहे हैं, कॉलेस्टरोल जादा बढ़ रहा है, मोटापा जादा बढ़ रहा है, हमार से तो शायदी कोई भारत स्वाविमान का कारी करता होगा जो मासाहरी अब तक बचा होगा अन्निता तो वो शाकारी होगा प्राणायाम करते करते योग करते करते बार बार आस्था चैनल पर परमपुजी ने स्वामी जी का व्याख्यान सुनते सुनते अब तक तो सभी भारत स्वाविमान के जो कारी करता है भारत स्वाविमानी है वो सब शाकारी हो गए होंगे लेकिन गल्ती से कोई हेकाद बच गया है तो अब हो जाना चाहिए उसको बहुत जल्दी से जल्दी शाकारी हो जाना चाहिए उसको मासहारी रहना ही नहीं चाहिए अभी कई बार ये मासारी लोग एक कुतर्क देते हैं वो ये देते हैं कि मास में प्रोटीन जादा मिलती है और प्रोटीन का दूसरा हमारे पास कौन सा श्रोत है अगर हम मास नहीं खाएं तो आपको सुनकर ताजव होगा रहरानी होगी कि मास में जितनी प्रोटीन मिलती है लगबग उतनी ही और उससे थोड़ी ज़्यादा प्रोटीन हमको दालों में मिलती है। अगर आप एक किलो मास खाते हैं और एक किलो मास में जितनी प्रोटीन आपको मिलने की है उससे ज़्यादा प्रोटीन एक किलो मूं की दाल खालो उसमें मिल जाएगी आपको। एक लीटर दूद पीलो उसमें उससे ज़्यादा प्रोटीन आपको मिल जाएगी और एक लीटर जो है ना अगर आपको कैल्शियम चाहिए और कैल्शियम के सासा दूसरे माइगे दूस्तों हमारी वेबसाइट राजीरतिक्षिची.com ज़रूर विजिट करें पीलो, एक लीटर संत्रे करस पीलो, एक लीटर मुसम्मी करस पीलो, गाजर करस पीलो, टमाटर करस पीलो, मास से तो कई गुना सस्ता है, और कैल्शियम देने में मास से ज़्यादा आगे है, प्रोटीन देने में आगे है, हजम बहुत जल्दी हो जाता है, पाचन उसका बहु quality में बहुत अच्छा है और कीमत में बहुत सस्ता है मैंने अभी थोड़ी देर पहले एक calculation किया वो ये कि अगर हम एक एकड़ खेत में खेती करें और एक एकड़ खेत की खेती में साल में चार फसल लें और चार फसल में गेहूं भी हो, चार फसल में चावल भी हो जाए, चार फसल में डालें भी हो जाए कुछ सबजियां भी हो जाए तो एक एकड़ खेत में जितनी खेती हम करेंगे साल वर में उसमें 22 लोगों का भोजन हम दे सकते हैं एक एकड़ खेत में खेती करके 22 लोगों का पेट भरा जा सकता है पूरे साल में जितना उत्पादन होगा उसी एक एकड़ खेत में जितना अन पैदा हो उस पूरे अन को किसी जानवर को खिलाया जाए और उसका मास पैदा किया जाए तो उस मास से पूरे साल में सिर्फ दो लोगों का ही पेट भर सकता है एक एकड़ खेत में हम खेती करके अन्न पैदा करें तो 22 लोगों का भोजन मिलता है उसी एक एकड़ खेत में जो अन्न पैदा हो रहा है वो जानवरों को खिला दिया जाए जो जानवर उस मास को खाएंगे और उसमें से जो मास पैदा होकर आदमी को खाने को मिलेगा वो सिर्फ दो आदमी का पेट भर सकता है बहुत साल पहले हमारे देश में एक महान विचारक और चिन तक पैदा हुए महर्शी द्यानंद सरस्वती महर्शी द्यानंद सरस्वती जी ने एक बहुत सुन्दर पुस्तक लिखी है बहुत छोटी सी पुस्तक है लेकिन बहुत ही सुन्दर है मेरे विद्यारती जीवन में मैंने उस पुस्तक को बार बार पढ़ा था उस पुस्तक का नाम है गो करुणा निदी गो करुणा निदी पहली पुस्तक थी जिसको मैंने पढ़ा जिसमें गाय के बारे में आर्थिक मूल्यांकन और विशलेशन प्रस्तुत किया गया था महरशी द्यानन सरस्ती के पहले शायद किसी भारतिय चिंतरक और विचारक को गाय के आर्थिक पक्ष के बारे में इतना बड़ा अंदाजा नहीं था तो महरशी द्याननी जी ने भी यही लिखा है कि एक गाय को काट कर उसका मास खिलाओ तो बहुत मामूली से थोड़े से लोगों का जीवन चल सकता है लेकिन उसी गाय को जिंदा रखो और उसके दूद का और दूद्स के अलावा दूसरी वस्तूओं का उपयोग करो तो उससे कई गुना जादा लोगों का जीवन चलाने का रास्ता खुलता है तो महरशी द्यानंद सरस्वती ने जो बात 1870 के पहले कभी समझी सोची और लिखी वो बात अभी 2009 में भी उतनी ही खरी और सत्य है और उतनी ही प्रामाणिक है जो आज से वो लगबग 140-145 साल पहले थी और इतनी ही प्रासंगिक है तो हम तो सब महरशी द्यानंद के पुत्र हैं हम तो सब महरशी द्यानंद के मारगी हैं हम तो सब उनकी सिक्षाओं को लेकर अपने जीवन में आगे बढ़ने और चलने वाले लोग हैं हम तो सब महरशी द्यानंद जैसे महान-महान विचारक और महापुरुशों के द्वा नहीं दया प्रेम करुणा की सिक्षा देने में और लोगों को शाकाहारी बनाने में भीता है धाई हजार साल पहले उन्होंने जो कुछ कहा अहिंसा के लिए सत्ति के लिए अपरिग्रह के लिए वो सब धाई हजार साल बाद भी उतना ही प्रासंगिक है और महतुपूर्ण है इन सबके आदर्शों को लेकर तो चलने वाले लोग हैं भारत स्वाविमानी है हम सब तो मुझे लगता है कि हम को तो जल्दी से जल्दी इस रास्ते पे चल कर दूसरों को तेजी से शाकाहारी बनाने के लिए काम में लग जाना चाहिए ताकि भारत की जो 30% आबादी गलत 30% भारत की आबादी को जल्दी से शाकाहारी बना ले और दुनिया की आबादी को शाकाहारी बनाने के लिए काम में लग जाएं तो मैंने आपसे विनमरता पूर्वक कहा था सबसे पहले कि जितना अनुत पादन आज हो रहा है इसमें एक किलो की भी बड़ोतर ही ना हो और और सारी दुनिया में मास्के कतल खाने बंद हो जाएं तो जितना भोजन हम आज पैदा करें हैं उतने भोजन से 1300 करोड кож़ लोगों का पेट भर सकता है अभी तो हम सिर्फ शाड़े 600 करोड हैं पूरी दुनिया में माने पूरी दुनिया की भूख मिट सकती है पूरी दुन दुनिया में गर्मी पैदा करने वाले जो कारक हैं, उन कारकों में मास सबसे बड़ा कारण बन गया है, इसको खतम किया जाए तो गर्मी कम की जा सकती है, सारी दुनिया के जंगल बचाए जा सकते हैं, पीने वाले पानी का सदूप जा सकता है, उस पानी को बचाए जा सकता ह ये सब फाइदे ही फाइदे हैं, बस नुकसान एक ही है, कि मासाहरी लोग अगर दुनिया में शाकाहरी हो गए, मास पैदा करने वालों को कोई दूसरा रोजगार ढूंडना पड़ेगा, कोई दूसरा उद्योग चलाना पड़ेगा, और दूसरी जगे अपनी प्रतिवा को लगाना पड़ेगा, एक ही ये परिवर्तन होगा उनकी तरफ से, बाकी सद परिवर्तन तो पूरी दुनिया के लोगों में हो जाएंगे, तो इस भावना के साथ मैं इस व्यक्यान को समाप्त करता हूं, कि हम सब शाकाहरी बने, दुनिया को शाकाहरी बनने के लिए प्रेर करणा करें, क्योंकि हम भारतवासी मानते हैं, कि हम में जैसी आत्मा है, जानवरों में भी वैसी आत्मा है, आत्मा हमारी और जानवरों की समान है, जब आत्मा उनकी और हमारी समान है, और हम एक ही परमपिता इश्वर की संतान है, तो हम सब भाई बहन ही जैसे है, और जान में अपने आपको बचाएंगे यह हमारे लिए अभीष्ठ है और यही हमारा उद्देश है इसमें हम सब लगें इश्वर हमें सफलता दे और हमें प्रेरणा मिलती रहे ऐसी भावना के साथ आप सभी का अभार बहुत-बहुत धन्यवाद दोस्तों सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें फिल लाइक कमेंट और शेयर करें और हाँ हमारा एंड्रोइड एप डाउनलोड करना ना भूलें